सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी कच्चे पपीते से बनने वाले हलवे की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरी तरह ही हलवा खाने के शौकीन हैं तो आप इस कच्चे पपीते से बनने वाले हलवे को एक बार घर में ज़रूर बनाइएगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी, यम्मी और बनाने में बहुत ही आसान है। तो आइए देखते हैं इस टेस्टी से हलवे को आज हम कैसे बनाएंगे। इस टेस्टी और हेल्दी हलवे को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कच्चा पपीता ले रखा है। सबसे पहले तो हम पपीते को नाइफ से काट लेंगे। इसे काटने के लिए आप तेज़ धार वाले चाकू का इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि कच्चा पपीता थोड़ा सा कड़ा होता है तो काटने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है। और ये लीजिए, पपीते को हमने दो भाग में काट लिया है। अब हम नाइफ से इसके पतले पीस काट लेंगे लंबाई में। इसके पीस काटने के बाद हम इसके ऊपर की जो ये वाइट वाली स्किन है इसे भी हम रिमूव कर देंगे। अगर ये हलवे में जाएगी तो हलवा हमारा कसैला आएगा। इसके बाद जो इसके ऊपर का छिलका है ग्रीन वाला, इसे भी हम नाइफ से काट करके निकाल देंगे। इसी तरह से हम सारे पपीते को छील लेंगे। इसे हम दो से तीन बार साफ पानी से वॉश कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने सारे ही पपीते को छील करके इसे हमने दो से तीन बार साफ पानी से वॉश कर लिया है। अब हम इसे ग्रेटर में ग्रेट कर लेंगे। अब हम पपीते का एक पीस लेंगे और इसे हम ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। आप इसे छोटे या बड़े लच्छों में कैसे भी ग्रेट कर सकते हैं। इसी तरह से हम सारे ही पपीते को ग्रेट कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने सारे ही पपीते को ग्रेट करके तैयार कर लिया है। अब इसे हम कुकर में रखेंगे बॉयल होने के लिए। हमने यहाँ पर कुकर लिया, इसमें हम डाल देंगे ग्रेट किए हुए पपीते को। पपीते को कुकर में डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पपीते से भी पानी अभी रिलीज़ होगा, तो हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी डालने की आवश्यकता नहीं है। अब हम ढक्कन को लगाकर इसे रख देते हैं एक सीटी आने तक पकने के लिए। पपाया को हमने एक सीटी आने तक पका लिया है और ये अच्छे से गल गया है। हमने इसे पानी से छान करके अलग कर लिया है। अब हम हलवा बनाना शुरू करेंगे। हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम डाल देंगे 200 ग्राम शुगर टेस्ट के अकॉर्डिंग हलवे को मीठा करने के लिए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधी गिलास के लगभग पानी। हमें यहाँ पर आधी गिलास ही पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब हम इसे चलाते हुए मिला देंगे। हमें यहाँ पर चीनी का शीरा नहीं बनाना है, बस हमें यहाँ पर चीनी को चलाते हुए मेल्ट करना है। और ये चीनी 50% तक मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रीन फूड कलर। कलर इसमें ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। कलर का इस्तेमाल हम यहाँ पर रंग के लिए कर रहे हैं ताकि हलवे में एक अच्छा सा रंग आए। अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिना इसके भी हमारा हलवा बनके तैयार हो जाएगा। कलर डालने के बाद इसे भी हम चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे।
और ये शुगर सिरप हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पकाए हुए पपीते को। पपीते को डालने के बाद हम इसे धीमी आंच में बराबर चलाते हुए पकाएंगे ठीक होने तक। हमें इसे तेज़ आंच में बिल्कुल भी नहीं पकाना है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। हमें इस धीमी आंच में बराबर चलाते हुए इसे पकाना है। दोस्तों, आपको पपाया के बेनिफिट्स के बारे में मालूम है? अगर नहीं मालूम है तो मैं आपको एक बार बता देना चाहूँगी। दोस्तों, अगर आप कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आप डेली कम से कम एक पपीते का सेवन ज़रूर कीजिए। पपीते में मौजूद फाइबर कोलेस्ट्रॉल को घटाने में काफ़ी हेल्प करता है और साथ ही वेट लॉस में भी पपीता काफ़ी हेल्प करता है। एक मध्यम आकार के पपीते में लगभग 120 कैलोरी होती है, जो वेट लॉस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है हमारी। और साथ ही ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है और आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है और पाचन तंत्र को भी ये सक्रिय रखता है। जिन महिलाओं को पीरियड्स के दौरान दर्द की शिकायत होती है उन्हें पपीते का सेवन डेली करना चाहिए। और पपीते के सेवन से जहां एक और पीरियड साइकिल नियमित रहता है, वहीं दर्द में भी आराम मिलता है। इतने सारे फ़ायदे हैं पपीते खाने के। तो दोस्तों, आप डेली कम से कम एक पपीता ज़रूर खाएं और स्वस्थ रहें। और ये हलवा हमारा काफ़ी ठीक हो चुका है। अभी हमें इसे धीमी आंच में बराबर चलाते हुए और पकाना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए कुछ ड्राई फ्रूट्स। हमने यहाँ पर कटे हुए बादाम और कटे हुए पिस्ता डाले हैं ड्राई फ्रूट्स में। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अब हम ड्राई फ्रूट्स को भी चलाते हुए हलवे के साथ में मिला देंगे। अभी हमें हलवे को धीमी आंच में चलाते हुए और पकाना है ठीक होने तक। मैं आपके साथ एप्पल के हलवे और भी कई प्रकार के हलवे की रेसिपी को शेयर कर चुकी हूँ। उन सब का लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये हलवा हमारा काफ़ी ठीक हो गया। अभी हम इसे दो से तीन मिनट तक धीमी आंच में और पकाएंगे बराबर चलाते हुए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे खुशबू के लिए केवड़ा वाटर। आप यहाँ पर खुशबू के लिए रोज़ वाटर या फिर इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे भी चलाते हुए हलवे के साथ में मिला लेंगे। हलवा हमारा तैयार हो चुका है। गैस को ऑफ कर देंगे। हलवे की हम प्लेटिंग कर लेंगे। हलवे को हमने प्लेट में सर्व कर लिया है। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे बादाम से और काजू से। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसे किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। और ये लीजिए, हलवे को हमने अच्छे से गार्निश कर लिया। हलवा खाने के लिए तैयार है। जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे या घर में गेस्ट आने वाले हों, तब आप इस हेल्दी से हलवे को बनाकर खा सकते हैं और सर्व कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ना पसंद आया हो तब भी आप इसे डिसलाइक कर सकते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.